Hello doston, अगर आपके ediyon mein dard रहता है, एड़ी के दर्द से बहुत ज़्यादा आप परेशान हो चुके हैं तो इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा स्लीपर के बारे में बताऊंगी, एक ऐसा चप्पल के बारे में बताऊंगी जिसको आप तीन से चार दिन पहनेंगे ना दोस्तों, आपके एड़ी के दर्द में बहुत ज़्यादा आराम मिलने लगेगा। और इसे आप रेगुलर पहनिएगा, इससे आपका एड़ी के दर्द हमेशा के लिए बिल्कुल ठीक हो जाएगा। एड़ी में दर्द उन लोगों को अधिक होता है जो लोग अधिक देर तक खड़ा होकर के कोई काम करते हैं, जैसे लेडीज लोग अधिक देर तक किचन में खड़े होकर के काम करती हैं, सुबह शाम दोपहर तीनों टाइम खड़ा होकर के किचन में ही काम उनको करना होता है। तो ऐसे में हम लोगों के एड़ी पर बहुत ज़्यादा प्रेशर आता है, जिसके वजह से ediyon mein dard होने लगता है। इसके अलावा जिन लोगों के शरीर में यूरिक एसिड का मात्रा बढ़ जाता है उनको भी ediyon में तेज दर्द होने लगता है, या शरीर में जितने भी ज्वाइंट होते हैं ज्वाइंट पेन होने लगते हैं। अगर आपका वजन ज़्यादा है तो भी आपके एड़ी में दर्द हो सकता है। वजन बढ़ना भी एड़ी दर्द का एक बड़ा कारण होता है। इसके अलावा दोस्तों, कई लोगों के एड़ी का जो हड्डी होता है वहाँ पर कैल्शियम डिपॉजिट हो जाता है, वहाँ का हड्डी थोड़ा सा बढ़ जाता है, जिसके वजह से भी एड़ी में दर्द होने लगता है, Heel spur हो जाता है। कई बार एड़ी में चोट लगने की वजह से कई लोगों को एड़ी में दर्द होने लगता है। एड़ी के मांसपेशियों में सूजन और तनाव हो जाता है, जिसके वजह से एड़ी में दर्द होने लगता है। दोस्तों, जिनको भी एड़ी में दर्द होता है उनको अपने पैरों को ज़्यादा से ज़्यादा आराम देना चाहिए। कोई भी काम उनको ज़्यादा देर तक खड़ा होकर के नहीं करना चाहिए, तो पैर को आप आराम दीजिएगा। और इस तरीके का जो रबड़ वाला स्लीपर होता है, हवाई चप्पल होता है, उसको आप कभी भी मत पहनिएगा। इस चप्पल को पहनने से आपके एड़ी में दर्द और ज़्यादा बढ़ सकता है। अगर आपके एड़ी में दर्द है तो आपको इस तरीके का गद्देदार जो स्पंज टाइप का चप्पल आता है, स्लीपर आता है, इस टाइप का चप्पल आपको पहनना चाहिए। इस चप्पल को दो तीन दिन आप पहनेंगे ना दोस्तों, दो तीन दिन में ही आपके एड़ी के दर्द में आराम मिल जाएगा। ये चप्पल एड़ी के दर्द के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद है, बहुत ज़्यादा ये आरामदायक चप्पल होता है दोस्तों। जिनको भी एड़ी में दर्द होता है इस चप्पल को आप ज़रूर पहन कर देखिएगा, आपके एड़ी में बिल्कुल आराम मिल जाएगा। और इसी चप्पल को आप रेगुलर यूज करें, आपके एड़ी का जो दर्द का शिकायत है बिल्कुल दूर हो जाएगा हमेशा के लिए। ये कई कंपनियों का मिलता है दोस्तों, तो कोई भी आपको जो भी अच्छा लगे या आपके मार्केट में जो भी अवेलेबल हो आप ख़रीद के लाइए और इस चप्पल को यूज करिए दोस्तों, आपके एड़ी के दर्द में बहुत ज़्यादा आराम मिल जाएगा। जब इस स्लीपर को आप ख़रीदने जाइएगा तो इस तरीके से चेक कर लीजिएगा दबा करके कि ये स्पंजी है या नहीं, गद्देदार है या नहीं, इसका आप चेक ज़रूर कर लीजिएगा। जिन लोगों का वज़न ज़्यादा है या जो लोग अधिक देर तक खड़ा होकर के काम करते हैं उन लोगों को ये स्लीपर ज़रूर पहनना चाहिए।
इस स्लीपर को पहनने से आपके एड़ियों पर ज़्यादा प्रेशर नहीं आएगा, इससे आपके एड़ी में आराम मिलेगा। जब इसे आप ख़रीदने जाएं तो एक बात का और ध्यान आपको रखना है, इस पर जो छोटा छोटा होल है दोस्तों, इसको देख करके लेना है। जिस चप्पल पर ये छोटा छोटा होल होगा वही चप्पल आपको ख़रीदना है। ये जो होल है ना दोस्तों, आपके एड़ी के दर्द के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। इस होल की वजह से एड़ियों पर प्रेशर बहुत कम पड़ता है, जिसके वजह से एड़ी के दर्द में बहुत ज़्यादा आराम मिलता है। तो अगर आपके ediyon mein dard है ना दोस्तों, तो एक बार इस स्लीपर को यूज करके आप ज़रूर देखिएगा। उम्मीद है आपको बहुत ज़्यादा एड़ियों में आराम मिलेगा, क्योंकि जो भी मैं आप लोगों को जानकारी देती हूँ दोस्तों, आजमाया हुआ होता है। इसे इस्तेमाल करने के बाद आपको कितना फ़ायदा हुआ हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताइएगा। इस जानकारी से आपको थोड़ा भी फ़ायदा हुआ ना दोस्तों, तो आप इस वीडियो को, इस जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करिएगा। और इसी तरीके की हेल्पफुल जानकारी के लिए, Health tips के लिए, ब्यूटी टिप्स के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। बेल आइकन को क्लिक करके उसे ऑल पे सेट कर लीजिएगा, ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद।